हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं वर्कशीट नंबर 24। बच्चों, ये Worksheet class 6 का है और आज का हमारा विषय है गणित। गणित में हम पढ़ने वाले हैं प्रायोगिक ज्यामिति। ये वर्कशीट है 27 सितंबर 2021 का। प्रायोगिक ज्यामिति कहने का अर्थ है बच्चों प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। ज्योमेट्री किसे कहते हैं? तो ज्योमेट्री हम कहते हैं रेखा गणित को। हिंदी में इसे रेखा गणित कहा जाता है। इसमें हम पढ़ते हैं बिंदुओं के बारे में, रेखाओं के बारे में, तलों के बारे में, ठोस के बारे में। तो इन सभी के बारे में हम पढ़ते हैं प्रायोगिक ज्यामिति में, यानी प्रैक्टिकल ज्योमेट्री में। आप लोगों ने ज्योमेट्री बॉक्स ज़रूर देखा होगा। ज्योमेट्री बॉक्स में कुछ उपकरण दिए जाते हैं हमें, उसका प्रयोग क्या होता है आज हम उसी के बारे में जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहला उपकरण हमारा है रूलर। इसका प्रयोग बच्चों हम मापने में करते हैं। अब आप इस रूलर को ध्यान से देखिए, इसके एक तरफ सेंटीमीटर है और दूसरे तरफ इंचेज हैं। ज़्यादातर हम लोग किसका प्रयोग करते हैं मापने में? सेंटीमीटर का। ठीक है, यहाँ कहा गया है रूलर के एक किनारे पर सेंटीमीटर और दूसरे किनारे पर इंचों में चिन्ह होते हैं। रूलर का प्रयोग हम रेखा खंड खींचने और उसकी लंबाई मापने में करते हैं। ठीक है, तो ये है रूलर का प्रयोग। दूसरा उपकरण हमारा है परकार। इसका प्रयोग क्या होता है? तो परकार से हम क्या करते हैं, परकार में देखिए एक तरफ नोकीला, ये इस तरह से नोक बना होता है और, और दूसरा जो इसका सिरा है उस सिरे में हम क्या करते हैं, पेंसिल लगाते हैं। तो इससे दो काम हम कर सकते हैं। पहला, इसका प्रयोग हम चाप में करते हैं और दूसरा, इसका प्रयोग हम वृत्त खींचने में करते हैं। ठीक है, तीसरा हमारा है डिवाइज़र। डिवाइज़र का दोनों पॉइंट देखिए नोकीला है। ठीक है, इसका प्रयोग जो है वह लंबाई की तुलना करने के लिए किया जाता है। चौथे इमेज को देखिए बच्चों, चौथा इमेज हमारा है सेट स्क्वायर का। इसमें दो त्रिभुजाकार यंत्र दिया गया है। इसका प्रयोग हम लंब रेखाएं और समानांतर रेखाओं को खींचने में करते हैं। चलिए अब आपको मैं बताऊं कि इसमें लंब रेखा कौन सा है। ये रेखा जो है ये कहलाती है लंब रेखा। ठीक है, और समानांतर रेखाएं ये हो जाएगी, एक ये और एक ये।
ये रेखा इस रेखा के बराबर है। समानांतर कहने का अर्थ है बराबर। पांचवा इमेज देखिए, पांचवा इमेज जो है वो है चांद का इमेज। ठीक है बच्चों, इसे हम कोण मापक भी कहते हैं। यहाँ देखिए, ये मध्य में 90 डिग्री का कोण बना हुआ है, तो ये पूरा जो है वह जीरो डिग्री से लेकर के 180 डिग्री तक है। ठीक है, अगर ये पूरा एक और आधा चांद हम इसमें जोड़ देंगे तो ये क्या बन जाएगा, यह एक सर्कल बन जाएगा। ठीक है, और सर्कल का जो कोण होता है वह 360 डिग्री का होता है, लेकिन हमें सिर्फ अभी चांद के बारे में जानना है। तो यहाँ देखिए, यह एक अर्धवृत्ताकार यंत्र है जिस पर जीरो डिग्री से लेकर के 180 डिग्री तक भाग जो है वह चिन्हित होता है। इसका प्रयोग कोणों को मापने और खींचने में किया जाता है। अब आगे देखते हैं बच्चों, आगे कहा गया है आओ करें, आओ मिलकर ढूंढें इस भवन की आकृति में कितने ज्यामितीय उपकरण और आकृतियों का उपयोग किया गया है। तो बच्चों ये है भवन, इसमें हमें बताना है कि कितने उपकरणों का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ देखिए, इसके बारे में तो हम सभी जानते हैं, ये क्या है, सेट स्क्वायर। तो बच्चों यहाँ पे जगह बहुत ही कम है, इसमें हम उपकरण का नाम और आकृतियाँ जो हैं वह सही से नहीं बना सकते, तो इसके लिए हम नीचे बनाएंगे। यहाँ देखिए, सबसे पहले हमें ये आकृति दिख रही है। ठीक है, इस आकृति को हम कहते हैं सेट स्क्वायर। हमने यहाँ पे नंबर वन लिख लिया, सेट स्क्वायर। ठीक है, पहली इमेज ये है। आकृति भी हम इसके जस्ट सामने बना देंगे, इस तरह से इसकी आकृति बनेगी। ठीक है बच्चों, ये हो गया सेट स्क्वायर की आकृति। अब हम दूसरा इमेज बनाएंगे किसका, ये रूलर है। यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये क्या है, रूलर। तो हम पहले लिखेंगे रूलर, उसके बाद यहाँ पे हम रूलर का इमेज बना देंगे। ऊपर में क्या होता है और नीचे में क्या होता है बच्चों, नीचे में सेंटीमीटर। अब तीसरा आकृति यहाँ देखिए, किसकी आकृति है ये, तो तीसरी आकृति हमने डिवाइडर की देखी। ये हो गया। हमें इमेज भी बनाना है तो हम यहाँ पे डिवाइडर का इमेज बना देते हैं। इस तरीके से इसका इमेज बना हुआ है। ये हो गया डिवाइज़र। ओके, चौथी आकृति हमें दिख रही है यहाँ पे चांद की, तो यहाँ पे हम लिखेंगे चांद और नीचे इसकी आकृति बना देंगे ये इस तरीके से।
ये हो गया यहाँ पे नब्बे डिग्री, यहाँ पे ज़ीरो डिग्री और यहाँ पे वन हंड्रेड एट्टी डिग्री। इस तरीके से आप इसकी इमेज ड्रॉ करें। और पांचवा इमेज हमारा यहाँ दिख रहा है प्रकार, ठीक है। इससे हम क्या बनाते हैं? सर्कल। तो यहाँ हम लिखेंगे प्रकार और हम इसका इमेज बना देंगे। इसमें आप पेंसिल लगा दें। ये हो गया क्या? प्रकार। बच्चों, आप जब भी ड्रॉ करें तो बहुत ही अच्छे से करें। मेरी ड्राइंग खास नहीं है, इसलिए मैं बस आपको समझाने के पर्पज़ से ये कर रही हूँ। तो बच्चों, इस प्रकार से हम इस दी गई ज्यामिति के उपकरण और आकृतियों के नाम लिखेंगे। आज का ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। वर्कशीट आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपका कोई प्रश्न हो या सुझाव हो तो आप अपने प्रश्न और सुझाव कमेंट में अवश्य लिखें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको मिलते रहें। मिलते हैं अगले वर्कशीट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।